हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ में। और दोस्तों आज है मेरे पास में Redmi Note 11T 5G। जी हाँ दोस्तों, Redmi Note 11T 5G आज हम इसमें करेंगे गेमिंग टेस्ट। जी हाँ दोस्तों, BGMI का टेस्ट करने वाले हैं और आपको सारी बातें बताकर जाने वाला हूँ आपको ये फ़ोन गेमिंग के लिए ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए, अगर ये फ़ोन ख़राब है या अच्छा है और क्यों अच्छा है क्यों ख़राब है, मैं सारी बातें आपको बताकर जाने वाला हूँ। और इस फ़ोन का कितना प्राइस है, कौन सा प्रोसेसर है, कौन सी बैटरी है, आपको सारी चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। चलिए सबसे पहले आप ग्राफिक्स देख लीजिएगा। तो स्मूथ में एक्सटी में मैं आपको गेम प्ले दिखाने वाला हूँ। अगर आप बात करें नॉर्मली ग्राफिक्स की तो ये फ़ोन एच डी हाई को सपोर्ट करता है, लेकिन मैंने जी एफ एक्स टूल की मदद से इसमें सिक्सटी एफ पी एस को इनेबल किया हुआ है। तो आपको दिखाने वाला हूँ सिक्सटी एफ पी एस पे ये फ़ोन हमें कैसी परफॉर्मेंस देने वाला है। अगर बात करें मेरे पास ये कौन सा वेरिएंट है, तो मेरे पास ये सिक्स जी बी रैम और वहीं one twenty eight internal storage वाला वेरिएंट है। अगर दोस्तों बात करें प्रोसेसर की, तो इस फ़ोन में आपको डायमेंसिटी आठ सौ दस का प्रोसेसर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जो कि बात करें गेमिंग के लिए तो अच्छा खासा प्रोसेसर है, गेमिंग को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर लेता है। अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन के प्राइस के बारे में। इस फ़ोन का प्राइस जो भी होगा मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा। और दोस्तों ये भी बताकर जाने वाला हूँ कि आपको इस प्राइस में इस फ़ोन को ख़रीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो बने रहिएगा वीडियो में लास्ट तक, वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किए। और दोस्तों आपके पास में ये फ़ोन है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो, और आप मुझे ये भी बता सकते हो कि आपको इस फ़ोन में गेमिंग करते टाइम पर क्या प्रॉब्लम मिलती है। दोस्तों अगर बात करें जायरोस्कोप की, तो इस फ़ोन का जायरोस्कोप डिले नहीं है। अगर आप एक जायरोस्कोप प्लेयर हो तो आप बिल्कुल जायरोस्कोप यूज़ कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो आप इस टीडीएम मैच को ख़त्म कर लीजिएगा, इसके बाद मैं आपसे फिर से मिलता हूं और बताकर जाने वाला हूं मुझे कैसी परफॉर्मेंस मिली है। दोस्तों बात करें अभी तक की परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों अभी तक मुझे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल रही है। टीडीएम मैच के अंदर मुझे कोई भी दिक्कत नहीं मिली है। स्मूथ एक्सट्रीम में अगर आप इसमें गेम प्ले करना चाहते हो तो आप स्मूथ एक्सट्रीम में भी गेम प्ले कर सकते हो, आपको टीडीएम मैच के अंदर तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। बात करेंगे क्लासिक मैच के अंदर हमें ये फ़ोन कैसी परफॉर्मेंस देने वाला है, तो बस वेट करिएगा, क्लासिक मैच के अंदर भी दिखाने वाले फ़ोन कैसी परफॉर्मेंस दे देगा। दोस्तों बात करें बैटरी की, तो इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। अगर बात करें चार्जिंग की, तो इसी फ़ोन के साथ आपको तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट दिया गया है। अगर बात करें बैटरी बैकअप की, तो दोस्तों बैटरी बैकअप में कोई कमी नहीं है, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा खासा है, आपको इस फ़ोन को बार बार चार्ज करना नहीं पड़ेगा। तो मैंने एक और टीडीएम मैच स्टार्ट कर लिया और मैं ऊपर एफ पी एस भी देख पा रहा हूँ कितने एफ पी एस मुझे दे रहा है। हो सकता है वीडियो में आपको ऊपर एफ पी एस ना दिखाई दे, लेकिन मैं आपको बताने वाला हूँ कि सिक्सटी एफ पी एस पे भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन करके रख रखे है फ़ोन ने। तो चलिए आगे वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, और दोस्तों आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और दोस्तों अभी आपके पास में कौन सा फ़ोन है जिसमें आप गेमिंग करते हो, आप मुझे एक बार कमेंट करके बता सकते हो। अगर दोस्तों आप कोई नया फ़ोन लेने वाले हो तो आप एक बार मेरी राय ले सकते हो। आपका जितना भी बजट हो आप कमेंट कर देना, मैं आपको आपके बजट के हिसाब से एक बेस्ट फ़ोन बता दूंगा कि भाई आपको कौन सा फ़ोन खरीदना चाहिए। आपको स्पेशली गेमिंग के लिए चाहिए तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। अगर आप कहोगे मुझे गेमिंग भी करनी है और नॉर्मल यूज़ के लिए भी चाहिए तो भाई उसके लिए भी आपको मैं फ़ोन बता दूंगा। अगर आपको मुझसे Instagram पर बात करनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हो और आपको जो भी बातें करनी है आप उससे बातें कर सकते हो। चलिए स्टेडियम मैच को और देखते रहिएगा। स्टेडियम मैच के बाद में हम क्लासिक मैच में भी जाएंगे और आपको दिखाने वाले हैं क्लासिक मैच के अंदर कैसी परफॉर्मेंस हमें देने वाला है। हमें इस फोन में जंप करते टाइम कोई लैग और फ्रेम ड्रॉप मिलने वाले हैं या नहीं मिलने वाले हैं। अगर बात करें टीडीएम मैच की तो टीडीएम मैच के अंदर मुझे अभी तक भी कोई दिक्कत नहीं मिल रही है, फ़ोन ने काफ़ी अच्छे से हैंडल किया है। अगर बात करें जायरोस्कोप की तो जायरोस्कोप भी फ़ोन का डिले नहीं है, बस थोड़ा वेट करके जाइएगा। मैं आपको बताकर जाने वाला हूँ आपको ये फ़ोन स्पेशली गेमिंग के लिए खरीदना है या नहीं खरीदना है। और दोस्तों आपसे फिर से यही कहना चाहूँगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, बने रहिएगा वीडियो में लास्ट तक। दोस्तों आप देख ही सकते हो मैंने एक क्लासिक मैच स्टार्ट कर लिया है, क्योंकि मैच के अंदर हम आपको दिखाने वाले हैं कैसी परफॉर्मेंस फ़ोन हमें देने वाला है। तो चलिए देखेंगे जंप करते टाइम हमें कोई लैग और फ्रेम ड्रॉप इस फ़ोन में मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो चलिए मैं दिखाने वाला हूँ आपको। आप देख ही सकते हो मैंने सिक्सटी एफ पी एस को इनेबल किया हुआ है और भाई अभी तक मैं जैसा कि देख पा रहा हूँ तो मैं सेफली जंप हो रहा हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी तक, आप देख ही सकते हो। अगर बात करें छोटे छोटे फ्रेम ड्रॉप तो भाई छोटे छोटे हल्के हल्के फ्रेम ड्रॉप आपको मिल जाएंगे। ऐसा भी लगेगा कि आपको जैसे लैग मिले हो, लेकिन भाई वो काफ़ी नॉर्मल है। फ़ोन अपने हिसाब से काफ़ी अच्छे से हैंडल कर रहा है आपका, उसकी वजह से गेम प्ले ख़राब नहीं होगा, आप इस फ़ोन में गेम प्ले कर सकते हो। तो चलिए देखते रहिएगा मैच को आगे। अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आ जाए तो लाइक करके ज़रूर जाना, और दोस्तों आप कोई नया फ़ोन लेने वाले हो तो एक बार मेरी राय ले सकते हो। तो चलिए आगे वीडियो में बने रहिएगा, आगे आपको बताकर जाने वाला हूँ ये वाला फ़ोन ख़रीदना है या नहीं ख़रीदना है। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा बड़ी नहीं करेंगे तो सीधे ही आ जाते हैं वीडियो के रिजल्ट पर। बात करते हैं आपको ये फ़ोन स्पेशली गेमिंग के लिए ख़रीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं इस फ़ोन का जो प्राइस है वो लगभग सत्तर हज़ार के आसपास है।
दोस्तों इसी प्राइस में अगर आपको स्पेशली गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए तो दोस्तों इस प्राइस में आपको पोको एक्स थ्री प्रो मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त फ़ोन है गेमिंग के लिए। अगर बात करें इसी फ़ोन को लेकर तो दोस्तों आप इस फ़ोन में भी गेमिंग कर सकते हो। अगर आप नॉर्मली यूज़ करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो, फ़ोन काफ़ी अच्छा है। लेकिन दोस्तों स्पेशली गेमिंग के लिए मैं आपसे कहना चाहूँगा आप इस फ़ोन को ना खरीद कर पोको एक्स थ्री प्रो खरीद सकते हो, या आपका जितना भी बजट हो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। इस फ़ोन की परफॉर्मेंस को हम एक एवरेज परफॉर्मेंस में रख सकते हैं, क्योंकि डायमेंसिटी 810 का प्रोसेसर है, जो कि कहीं ना कहीं क्वेलकॉम के प्रोसेसर से पीछे रह जाता है। तो चलिए दोस्तों फाइव जी फ़ोन है, अगर आपको फाइव जी फ़ोन खरीदना है और आपको रेडमी में खरीदना है तो आप इस फ़ोन को खरीद सकते हो, काफ़ी अच्छा खासा फ़ोन है। उम्मीद करूँगा वीडियो आपकी समझ में आ चुकी है। अभी भी आपका कोई भी सवाल है तो आप comment कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।